सात्यों, सामुहिक्ता के जिस शक्ति ने गुलामी की बेडियों को तोड़ा था, वही शक्ति भारत को दुनिया की बड़ी ताकद भी बनाएगी. सामुहिक्ता की यही शक्ति आत्म निर्भर भारत भ्यान का मुल्भुत आधार है। आप कल्पना की करिए, इस कोरोना काल में जब भारत ने एक सो पचास से जादा देशों के नागरिकों की मदद के लिए जरूरी दवाईयां भेजी, आज भारत ने दुनिया के अलग देशों ते अपने पचास लाग से अधिक नागरिकों को स्वदेश लाने का काम किया। जब भारत ने अनेकों देशों के हजारेओ नागरिकों को सुरक्षित उनके देश भेजा, जब आज भारत खूद कोरोना की वैक्षिन बना रहा है, दुनिया के बड़े-बड़े देशों से भी तेज गती से टिका करन कर रहा है। जब भारत मानव जीवन की रक्षा को धान में रखते हुए, दुनिया भर को वैसिन पहुचा रहा है, दे रहा है, तो हमारे स्वतंत्रता सेनानियों को जहां भी उनकी आत्मा होगी, जरूर गर्व महसूस होता होगा। साधियों, इस अभियान को सभल बनाने के लिए अभूत्पूर्व प्रयासों की भी जरूरत है। इन भगिरत प्रयासों की एक जलक हमें इस बार के बजट में भी दिखाई देती हैं। कोरोना कान में देश के सामने जो चुनवतियां आई, उनके समाधान को ये बजट नई तेजी देने वाला है। साथियों, बजट के पहले कई दिगज ये कह रहे थे कि देश ने इतने बड़े संकर का सामना किया है, इसलिए सरकार को टैक्ष बढ़ाना ही पड़ेगा। देश के आम नागरिक पर बोज लालना ही होगा, नए नए कर लगाने ही पड़ेंगे, लेकिन इस बजट में देश वासियों पर कोई बोज नहीं बढ़ाया गया। बलकि देश को तेजी से आगे बढ़ाने के लिए सरकार ने जादा से जादा खर्च करने का फैसला लिया है। ये खर्च देश में चौड़ी सरका बना सरके बनाने के लिए होगा, ये खर्च आपके गाउं को शहरों से, बाजार से, मंडियों से जोडने के लिए होगा, इस खर्च में फूल बनेंगे, रेल की पट्रियां बिछेंगी, नई रेल चलेगी, नई बसे भी चलाई जाएगी, सिक्षा, पढ़ाय लिखाई की ववस्ता अच्छी हो, हमारी ववाओं को जादा अच्छे आउसर मिले, उसके लिए भी बजेट में अनेग फैसले लिए गए हैं, और साथियों, इन सब कामों के लिए काम करने वालों की भी तो जरूत पड़ेगी, जब सरकार निर्मान पर जादा खर्च करेगी, तो देश के लाखों नवजमानों को रोजगार भी मिलेगा, आमदनी के नए रास्ते खुलेंगे,